दोस्तों नमस्कार पांडे गुरुजी चनल में आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे अरादभी एक्जाम डेट के लेके अपडेट क्या है कबते एक्जाम होगा उससे पहले हमाई चनल पर आप नए हैं तो हमाई चनल को सब्सक्राइब करने ना बूल है कि रेल्वे भर्ती परिक्षा में होगी देरी जाने और और भी एक्जाम डेट को लेकर ताजा ख़बर तो इसमें प्रकासित ही है कि कफ्तेक एक्जाम होने की संभावना है तो यहां पर देख रहे हैं कि रेल्वे में लगभग एक लगभर्ती के लिए जो भी वेकेंश की बुकिंग दूसरी चुनोती है इसके बाद ही रेल्वे अभियातियों को पर्विस्पत वित्रन और परिक्षा कराने की स्थिति में होगी रेल मंत्राले के वरिष्ट अधिकारी ने बताया कि फरवरी मेरी सुचना जारी होने के बाद उमीद की जा रही थी कि मई में पर परिष्पत बेजने की प्रिक्रिया सुरू कर दी जाएगी लेकिन 1 लाक रिक्ष्पदों के लिए 2-3-7 लाक आवेदन आने से रेल्वे सकते में हैं सभी आवेदनों की छटनी में रेल्वे करम्तियों की भारी मसकत करनी पड़ रही है इसके लावा रेल्वे बोर्ट ने बिन पदों के लिए यायू सेक्षिक योगता वा फिर संसोधन के लिए जिस कारण बे अधिकारियों को मिनत करनी पड़ती है अधिकारि ने बताया कि अभिजारतियों को परविस्पत्र कब तक मिलेगा वीतरन की जाएंगे और परिक्षा कब तक आयोजित की जाएगी इसके बारे में कुछ नहीं का जा सकता है जबकि फरवरी मार्च में रेलवे दावा कर रहे थे कि दिसंबर 2018 तक परविस्पत्र जारे करने परिक्षा कराने फिजिकल मेडिकल टेस्ट आदी पूरा कर निफ्ति प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी लेकिन मुझूदा इस्थिती को देखते वे माना जा रहा है कि प्रक्षा समय अभी पर आयोजित नहीं हो सकती है तो दोस्तों यह बेसिकली अभी कोई ओफिस्यल अपडेट नहीं आया है रेलवे के तरफ से कि कब तक जाम होगी तो मैं जब भी कोई ओफिस्यल अपडेट आता है तो आपको पूरी प्रक्रिया बताऊंगा कैसे डाउनलोड करना एडवेट कार्ड तो अभी कोई यह कारण है कि बहुत सारे अप्लिकेशन को रिजेक्ट किया जा रहे है बहुत सारे सेंटर को बुक करना है तो यह सारे दिकतों के चलते एक्जामेशन में डिले हो रही है तो आप एक्जामेशन का प्रिपेशन को रोके नहीं और हमेशा तैयारी करते रहे हैं और हमारे चैनल पर विजिट करते रहे हैं मैं डेली यहाँ पर वीडियो प्रवाइड कर रहा हूं तो वीडियो देखन के लिए धेंदवान जे भारत जे हिंद